दोस्तों, ये आरओ प्यूरीफाई जो वाटर को प्योर करने वाला आरओ होता है जी, उसके फिल्टर हैं। आपके घर पे लगा होगा जहां आपने आरओ का नाम सुना होगा। आज हम देखेंगे कि ये फिल्टर में क्या होता है। ये फिल्टर एक्चुअली जो आरओ की membern होती है उससे पहले लगे हुए होते हैं और कुछ उसके बाद में लगे होते हैं, जैसे कि कार्बन वगैरह फिल्टर होता है। आज एक्चुअली देखेंगे कि इसमें होता क्या है और हम एंगल ग्राइंडर की मदद से इसे खोलेंगे, खोल कर देखेंगे कि क्या होता है। और ये कार्बन फिल्टर है और देखेंगे कि कैसी कार्बन होती है। ये देखो क्या कार्बन, ये कोयला है एक्चुअली, कोयला जो लकड़ी का कोयला होता है ना, ये वो कार्बन है, छोटी छोटी टुकड़ों में है और पानी इसमें होकर गुजरता है तो ये जो पानी के एक्स्ट्रा होते हैं कुछ भी तत्वों सोख लेती है। और अगला फिल्टर हम रिमूव करेंगे कि उसमें क्या है। इसमें तो कुछ और ही निकला है, चलो दूसरी ओर से खोलकर देखते हैं इसे। नहीं, अच्छा ढक्कन ही खुल गया जे। और इसमें भी ब्रिक कोयला ही है, कोयला ही है। एक प्री कार्बन होता है, एक post carbon होता है, जो दो कार्बन फिल्टर होते हैं membern के बाद। और लास्ट फिल्टर देखते हैं ये क्या होता है। अब तो मिनरल वाटर्स भी आने लगी हैं आरओ में। आ, इसमें तो कुछ रस्सी जैसी लिपटी हुई है एक फिल्टर के ऊपर। मेरे ख्याल से जे जो भी कचरा वगैरह होता है, जो डस्ट होती है पानी की, कुछ भी जो इसके पास होकर जाता है तो जो इसमें ही अटक जाती है, ये वो है और इतना गंदा हो जाता है। आप एक साल में फ़िल्टर बदला दें तो बहुत अच्छी बात है। फ़िल्टर के हमेशा चेंज करिए, एक, एक साल के बाद आप चेंज करवा सकते हैं अपने फ़िल्टर, करवाइए, लाजमी करवाइए जी, वरना इससे बुरा हाल हो जाएगा।